तो गाईज अब हम देखने बाले हैं यूनिट नमबर फॉर को जो हमने अभी आपको बताया था यूनिट नमबर फॉर में हम क्या बताएंगे देखे ये बीए सेकंडिय वालों का एजुकेशन का फ़स्ट पेपर है और इसमें हम देख रहे हैं दो हजार एक्षिस के इंप् पेपर में आने वानी कोशन मैं आपसे बादा करता हूं यहां से कोशन कोई बाहर नहीं जाएगा आपसे बादा करता हूं कि आप PDF को डानलोड कर लेते हैं तो आपको कोई फेल करने वाला पैदा नहीं है यह मैं आपसे बोल रहा हूं आप चैक कानपुर उनिवस्टी से हो या फिर आगरा उनिवस्टी से हो नकलाओ उनिवस्टी से हो योपी के किसी भी उनिवस्टी से क्यों नहों और या फिर आप MJP यारियरोरखण्ड से भी है तो भी आप P.D.F. को डालोड कर लेना मैं आपसे बोल रहा हूँ कोई भी कोशन बाहर नहीं जाएगा मैं आपसे बा और दोस्तों को शेर करेंगे, एक वीडियो को लाइक करेंगे, ठीक है, और हाँ, चैनल को सस्क्राइब करना कभी नहीं भूलेंगे, अभी सस्क्राइब करो पहले तो, ठीक है, और वैल आइकन को प्रेस कर देना, यहां बोला गया है, चौथे यूनिट में, देखी, यहां ब इस कोशन आप से बोला जाएगा, पेडियफ इस परकार से ही होगी, यह कोशन होगा, उसके नीच आंसर होगा, आप अराम से पढ़पाएंगे, बहुत आराम से बढ़एंगे, आप कोशन पढ़णा है, अंसर पढ़णा है, बाकी कुछ नहीं पढ़णा है, इस परकाई से त الدόσ रखने की योकता तो यह किसकी दीती आप सभी को पता है यह कुंपूषामी दुवरा दिया गया था ये चीज अप शामत को चुब द्वारा कुम्पू श्वामी द्वारा option number D की और जाएंगे नेक्स कोश्चन बूला गया है बहे बालक जो मानसिक सारे रिक समाजिक सब्सक्राइब कह सकते हैं सब्सक्राइब आदी बिसेस्टाओं में औरत हो तो बिसेस्ट बालक कहलाता है ये कथन किसका था तो ये को को का था option number A की और जाएंगे यहां कह रहा है प्रत्वास आली जो बालक होता है सब्सक्राइब का प्रियोग उन प्रती उन एक प्रतिसत बालकों के लिए किया जाता है जो सबसे अधिक मुर्दिमान होते हैं ये क कथन किस ने कहा था ये कथन कहा था इसकीनर और हैरी मैन ने option number हम की और जाएंगे नेक्स कोशन है प्रतवाश आली बालक प्रतवाश आली बालक होता है कि सारे गठन और समाजिक समयोजन व्यक्तित्व के लक्ष लक्षनों और बिद्याले उपलब्दी खेल कुचनाओं और रुचियों की बहुरुचियों से समान वालकों से बहुत सेष्ट होते हैं ये कथन किसका है तो आप कहेंगे ये टॉर्मैन और ओडन का है option number भी क्योड जाएंगे next question है पृतबा शाली बालक खेल जो कह सकते हैं जो पशंद करते हैं यहां बोला किया है जो पृतबा शाली बालक खेल पशंद करते हैं वो 5% मित्र बनने की इच्छा करते हैं और 80% धहरिवान होते हैं दूसरों का समान करते हैं और 96% क्या होते हैं अनुसास प्रिये होते हैं ये कथन किसका था ये कह रहे हैं ये बुंदी का द्वारा बुला गया ये कथन नेक्स कोशन बुला गया है पिर्मासानी बालक के लिए सिक्षा का सफल कारिकरम वही हो सकता है जिसका ओदेश उसकी विभिन योगताओं का विकास करना है ये कथन किसका था तो आप सभी कहेंगे ये किसका था ये था बिठा हैवी होस्ट का हैविंग होरेस्ट का ऑप्शन नमबर किसका था हैविंग होरेस्ट का था ऑप्शन नमबर एफ नेक्स कोशन है पिछले बालक उसी जीवन आयू के अन बालकों की तुल्ना में बिसेश चक्षिक निम्न विक्त करते हैं ये किसका था आप ये कहेंगे सोनेल और सोनेल का था ऑप्शन नमबर एक ही और हैं ये कथन किसका था ये था कुम्पू शामू का अप्शन नमबर एक ही और जाएंगे नेक्स कोशन है जो बोला गया है प्रिद्वासाली बालक की विसेश्था क्या होती है तो आप सभी को पता है मांसिक पिरिक्रियत्ती ब्रता से होगी और दैनिक कारों की भिर्णता हो होंगी उसमें पार्ट विस्यों पर अधिक रूची और अनुरूची भी हो सकती है यह उप्रोक्त सभी हो जाएंगे नेक्स कोशन यहां बोला गया है कि पिछला बालक बै होता है जो अपने कह सकते हैं विद्धहालिय जीवन को मद में अपनी कक्षाओं से नीचे की कक्ष जाएंगे यहां बोला गया है सेक्षिक पिछलापन अने अनेक कारणों का परिमार है और अधियम में मंदिता उत्पन करने के लिए अनेक कारणों एक साथ मिल सकते हैं यह कथन किसका था यह भी कंपू शामी का था पीडियेफ को सभी लोग डानलोड कर लेंगे समय या किसी सम्हू द्वारा उपयोगी एम संतोष जनक रूप से स्वविकार किया जाए यह कथन किसका है वह है इस टेन का है ठीक है याद रखिए नेक्स कोशन है स्रवधा स्रजनात्मक कर तक सकते हैं स्रजनात्मक ता कभी रचनात्मक सद्रश्य कभी उत्पादन और नवीन इस्थापना करता है और नवीन विचार उपस्तित करता है यह विचार किसका था आप सभी कहेंगे हैव हलका था किसका था डैल स्वरी यह था डैव हलका था किसका था डैव हल याद लखेंगे नेक्स कोशन है राष्टी विकलांग वर्ष्ट गोशित किया गया तो आ है कहता है स्रज़ात्मक बाला कि से विशेश्टा का होना आवशक नहीं है तो आपको दूर द्रश्टी का होना कि यह आवश्क नहीं है नेक्स कोशिन है यहां नहीं होता तो आपंगे राजनिदिक भाश्य वहाश्व नहीं होते हैं भाशन का मुक्छ कारण क्या होता है तो आप को बन सकता है पिछले बालकों की बदी लबन होती है तो वह ठी가지 है पिछले बालकों नहीं है तो उच्छित दिहान दिये जाने पर जो पिछला बालक सिख्षा में प्रगती कर शकता है तो वो कहा था किस ने कहा था यह सब तो आप यह कहोंगे सब्सक्राइब करोगे तो बहां से पढ़ लोगे पीडिया का लिंग डिस्कॉप्शन में हैं जाकर डालोड कर लेना मैं आपको एक बार दिखा देता हूं आप चाहें तो इसको वीडियो को रोक रोक को भी इसको सत्ता सत्त सबसकते हैं अब देख सकते हैं यह हमारी सेकेंड बुक से कुछ कोशन आये हैं जो बहुत जादा इंपोटेंट है तो सभी छात्रों से कहना चाहूँगा कि वो पीडियाफ को डालोड कर ले पीडियाफ का लिंक डिस्कॉप्शन बॉक्स में है थैंक यू लब यू और चैनल को सब्सक देख सकते हैं यू